आदेने देख जी, हम सब के लिए गर्व की बात हैं का आज भारत विश्व मित्र के रूप में अपनी जगा बना पाया है। बेच से विवेकानन तक जो हमने पाया है सबका साथ सबका विकास का मंत्र आज विश्व को हमें साथ रहाने में जोड रहा है आदिन्य देग जी ये सदन से विदाई लेना एक बहुत भावुक पल है परिवार भी अगर पुराना घर छोड़कर के नए घर जाता है तो बहुत सारी यादें कुछ पल के लिए उसको जगजोर देती है और हम जब ये सदन को छोड़के जा रहे हैं तो हमारा मन मस्तिस्क भी उन भावनाओं से भरा हुआ है अनेक यादों से भरा हुआ है खटे मिठे अनुभव भी रहे है नौक जोग भी रही है कभी संगर्स का माहौल भी रहा है और कभी इसी सदन में उत्साव और उमंग का माहौल भी रहा है ये सारी स्पूर्दिया हमारे साथ हम सब की साजी स्पूर्दिया है ये हम सब की साजी विरासत है और इसलिए इसका गवरों भी हम सब का साज़ा है आज हाद भारत के नवनिर्मान से जुड़ी हुई अनेक घटनाएं इन पचतर वर्ष में यही सदन में आकार लेती हुई हमने देखी है आज हम जब इस सदन को छोड़ करके नए सदन की और प्रस्तान करने वाले हैं तब भारत के सामान ने मानवी की भावनाओं को जहां जो आदर मिला है सम्मान मिला है उसकी अभिव्यक्ति का भी अउसर है और इसलिए आदरिनिया देख जी मैं पहली बार जब संसत का सदत से बढ़ा और पहली बार एक संसत के रूप में इस भावन में मैंने प्रवेश किया तो सहज रूप से मैंने इस संसत भावन के दोर पक्ति पर अपना शीष जुका करके इस लोगतंत्र के मंदिर को सद्धा भाव से नमन करते भी मैंने पैर रखा था वो पल मेरे लिए भावना उसे भरी हुई थी मैं कल्पना नहीं कर सकता था लेकिन भारत के लोगतंत्र की ताकत है भारत के सामान ये मानवी की कि लोगतंत्र के प्रती स्रद्धा का प्रतिवीम है कि रेलवे प्रेट्फॉर्म पर गुजारा करने वाला एक करीब परिवार का भच्चा पार्लामेंट मोहीं करता है कि देश मुझे इतना सम्मान देगा इतना अशिरवाद देगा इतना प्यार देगा सोचा नहीं साथ जरुजी आदेड़े दिगी हम मैंसे बहुत लोग हैं जो संसद्धोन के अंदर जो चीजे लिखी गई उसको पढ़ते भी रहते हैं कभी कभी उसका उल्लेक की करते हैं हमारी यहां संसद्धोन के प्रविष द्वार पर एक चांदों के उपनिशत का एक वाक्य है लोग के द्वारम करके उरा वाक्य है उसका मतलब ही होता है कि जनता के लिए दरवाजे खोलिये और देखिए कि कैसे वो अपने अधिकारों को प्राप्त करती है हमारे तुर्शी मुन्यों ने लिखा हुआ हमारे प्रविष द्वार पर लिखा हुआ हम सब और हमारे पहले जो यहां रहे है वो भी इस सत्यता के सांख्शी है अधनिय अध्य जी समय रहते जैसे जैसे वक्त बदलता गया यह हमारे सदन की संवरचना भी निरंतर बदलती रही है और अधिक समावेशी बनती गई है समाज के हर वर्क का पतिनिदी विवीतिताओं से भरा हुआ इस सदन में नजर आता है अनेक भाशा हैं, अनेक बोरियां, अनेक पहरवेश हैं अनेक खानपाने, सदन के अदर सब कुछ है और समाज के सभी तपके के लोग चाहे वो सामाजी क्रचना के हो चाहे आर्थी क्रचना के हो चाहे गाउं या शहर के हो एक प्रकार से पूर्ण रूप से समावेशी वातावर सदन में पूरी ताकत के साथ जन सामाने की इच्छा कांचाओं को प्रकट करता रहा है दलीत हो, पीडीत हो, आदिवैसी हो, पिछड़े हो महिलाए हो, हरने हर एक का धीरे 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 योगजान बढ़ता चला गया है आदिवैन देख जी, प्रारम में महिलाओं की सदसांग का कम थी लेकिन धीरे धीरे माताओं बहनों ने भी इस सदन की गरिमा को बढ़ाया है इस सदन के गरिमा बहुत बढ़ाओं लाने में उनका जोगदान रहा है आदिवैन देख जी प्रारम से अब तक एक मोटा मोटा हिसाब लगाता था करीब करीब 7500 से अधीक जनप्रतिनिदी दोनों सただरों में मिला करके योगदान दे चुके हैं इतने सारों में 7500 से करीब कर चाथा इस कालखन में करीब 600 महिला सांसदों ने भी इस सदन की गरीबा को बढ़ाया है दोनों सदन और आदर्णिय दिख जी आप जानते हैं कि सदन में आदर्णिय इंदरजीत गुपता जी 43 अगर मेरी गलते नहीं हो तो 43 अगर इस सदन में लंबा समय बैट करके इस सदन के साक्षी बनने का उनको सवभाजी मिला आदर्णिय दिख जी जहां शकीकूर दैमान जी 93 की एज में भी सदन में अपना योगदान देते रहे जटिन के उमर 93 और आदर्णिय दिख जी कि भारत के लोगतंत्र की ताकत है कि 25 साल की उमर की चंद्रमणी मुर्मू चंद्रमणी मुर्मू इस सदन की सदस्य बनी थी सिर्फ पतिस साल की उमर की सबसे छोटी उमर की सदस्य बनी थी आदर्णिय अत्यक्ष महोदे बाद विवाद कटाक्ष ये सब कुछ हम सब ने अनुभव किया है हम सब ने इनिशेट भी किया है कोई बाद नहीं जा है लेकिन उसके वाव जुद्धी साहिद जो परिवार भाव हम लोगों के बीच में रहा है हमारे पहले की पीडियों में भी रहा है जो लोग प्रचार माध्यमों से हमारा यहां का रूप देखते है और बाहर ने करते ही हमारा जो अपना पन होता है परिवार भाव होता है वो एक अलग ही उचाइब ले जाता है और यह भी सदर की ताकर